दीपावली पांच त्योहारों का एक त्यौहार है। इन त्योहारों में सबसे पहला त्यौहार धनतेरस का होता है। धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरि, देवी लक्ष्मी, भगवान कुबेर की पूजा की जाती है। यह माना जाता है कि धनतेरस के दिन सोना खरीदने से उस सोने में समय के साथ में तेरह गुना की वृद्धि हो जाती है और सोने की खरीदी अगर धनतेरस पर अच्छे नक्षत्र शुभ मुहूर्त में हो तो और भी अच्छा होता है। यह सोना लंबे समय तक चलता है और बेहद लाभकारी होता है। आसरा ज्योतिष केंद्र के ज्योतिषी पंडित अनिल कुमार पांडे बताते हैं कि तेरस पर सोना खरीदने के लिए 10 नवंबर को ग्यारह बजकर इक्कीस मिनट दिन से ग्यारह बज के अंठावन मिनट रात हस्त नक्षत्र होने के कारण यह सामान्य मुहूर्त है। इस मुहूर्त में सोना खरीदना अति उत्तम फल वाला होगा। अगर इस मुहूर्त में सोने की खरीदी नहीं हो पाई तो इसके बाद मेष लग्न में चार बज के तेरह मिनट से पाँच बज के चौवन मिनट तक, ऐसे ही सिंह लग्न का मुहूर्त रात में बारह बज के बाईस मिनट से रात दो बज के पैंतीस मिनट तक, वृश्चिक लग्न का मुहूर्त ग्यारह नवंबर की सुबह सात बजकर एक मिनट से सुबह नौ बज के सत्रह मिनट तक है।
देखिए, धनतेरस के दिन खरीदारी का विशेष महत्व है। सोना खरीदने पर कहा जाता है कि वो जितना सोना आप खरीदेंगे वो तेरह गुना कुछ दिनों में हो जाएगा। अर्थात अगर आप धनतेरस को सोना खरीदते हैं तो आप लगातार तेरह बार सोना खरीदने की आपकी हैसियत बनेगी और आपके घर में धन की मात्रा में अत्यंत वृद्धि होगी। मुहूर्त चिंतामणि ग्रंथ के अनुसार सोना खरीदने के लिए इस वर्ष हस्त नक्षत्र बड़ा शुभ नक्षत्र है और यह नक्षत्र भुवन विजय पंचांग के अनुसार 10 नवंबर को रात के ग्यारह बज के अट्ठावन मिनट तक रहेगा। हस्त नक्षत्र में सोना खरीदना अत्यंत शुभ माना जाता है। मुहूर्त चिंतामणि ग्रंथ में के नक्षत्र प्रकरण के उन्नीसवें श्लोक के अनुसार ऐसा कहा गया है। इसके अलावा अगर मान लीजिए आप सायंकाल से लेकर के और रात के ग्यारह अट्ठावन तक नहीं खरीद सकते हैं तो मेष लग्न में, सिंह लग्न में और वृश्चिक लग्न में भी आप खरीद सकते हैं। मेष लग्न 10 नवंबर को चार बज के तेरह मिनट से पाँच बज के चौवन मिनट सायंकाल को है। सिंह लग्न बारह बज के बाईस मिनट रात्रि से दो बज के पैंतीस मिनट तक है और वृश्चिक लग्न अगले दिन सात बज के एक मिनट से नौ बज के सत्रह मिनट तक है। अतः ये सभी समय सोना खरीदने के लिए अत्यंत अनुकूल है।